ओम शान्ति नवरात्री के शुब त्योहार की आप सभी को बहुत बहुत वदाई हो। ये नवरात्री का त्योहार स्त्री शक्ति, नारी शक्ति और शिव की शक्तियों का साक्षातकार कराती है। नवरात्री के दस्वे दिन को कहते हैं दश हरा। तो आज मैं आप से कुछ प्रश्न बताती हूं। आप उस प्रश्नों पर विचार कीजिए और फिर आपको विवेक मान्य यथार्थ और उचित क्या लगता है वो सोचिए। दस हरा माना रावन को विशेश रूप से उस दिन जलाया जाता है। रावन माना दस सीस वाला बड़ा असुर राजा। अब ये दस सीस उसके जो हैं। आपने कभी ये सोचा कि क्या सचमुच दस सीस वाला कोई मनुष्य हो सकता है। अगर दस सीस वाला कोई मनुष्य हो तो आप ये भी सोचिए। वो किस मुख से खाता होगा। किस मुख से पीता होगा। कैसे वो करवट बदल करके सोता होगा। और फिर बताते हैं कि उसका एक सीर कटता था तो तुरंत दूसरा लग जाता था। इस प्रकार उसके दस सीस कोई भी काट नहीं सके। तो ये जो रावन की कहानी है कि उसने हमारे इष्टदेव स्री राम की सीता को चुराया। क्या ये घटना सचमुच सत्य है। इन कई ऐसी बातों के ऊपर आप विचार कीजिएगा। परन्तु मैं आपको एक छोट ऐसा आध्यात्मिक रहश्य दस हरा के उपर बता रही हूं। और वो है दस माना अंक से गिंती करो तो एक दो तीन चार पाँच छे साथ आठ नव दस। अब उस दस को हरा। हरा माना मारा या हराया। तो किसने हराया। कैसे उसको हराया। और वो रावन के रस सीस कौन से थे। तो आध्यात्मिक रहस्य यह है कि यह प्रवर्ती मार्ग का परन्तु अपवित्र प्रवर्ती मार्ग का सिंबॉल है। और पांच विशय विकार नर के दिखाए गये हैं। पांच विशय विकार नारी के दिखाए जाते हैं। इन दोनों को मिलाकर होते हैं दस। अब इन विशय विकारों को मिताने के लिए प्रतीक व्यक्ति को अपने साथी की आवश्यत्ता पड़ दी है। नर को नारी की आवश्यक्ता पड़ती है, तो आध्यात्मिकता कहती है, कि यह रावन के दस सीस अर्थात, विशय विकारों को मालना, भगाना या हराना या वो सामने ही न आवेव, ऐसी शक्तियों को धारण करना है, तो वह शक्तियां हमें सर्वशक्तिमान परमपिता परमात्मा ही दे सकते हैं, अतह हम राज-योग सीखें, प्रभु से प्रेम करें, और सनेह से उनको याद करके, उनसे हम स्वयम में शक्तियां भरें, और फिर हम जिस भी विकार को जैसे भी मिटाना चाहते हैं, जब भी मिटाना चाहते हैं, हम उसका गला काटके ऐसा रख दें, जो वो फिर से आकर के लगे ही नहीं। और हम रावन से राम बन जाएं, अर्थात राम के जैसे मर्यादा कुर्शुतम बन जाएं, तो आप सभी को फिर से नशा रखी भी मुबारक हो, कि आप अवश्य ही विशय विकारों को मारने का पुर्शार्थ करेंगे, और उसमें आप विजयी बनेंगे, सफलता मूरत भव, ओम शान्ठी